भाजपा ने जब मुझे प्रधान मंत्री पत का उम्मिद्वार बनाया था तब अंबिकापूर में ही आपने लाल किला बनाया था और जो कॉंग्रेस का इको सिस्टीम है आए दिन मोदी पर हमला करने के लिए जगा ढूंदते रहते हैं उस पूरी टोली ने उस समय मुझे पर बहुत हमला बोल दिया था कि ये लाल किला कैसे बनाये जा सकता है अभी तो प्रदान मंत्री का चुनाओ बाकी है और ये लाल किले का द्रश्य बना करके वहां से सभा कर रहे हैं कैसा करता है याने तुफान मचा दिया था बात का बवंडर बना दिया था लेकिन आपकी सोते वही मोधिलाल के लिए पर पहुचा और रास के नाम संदेश दिया और आज अंबिकापूर ये खेत्र फिर बही आशिरवाद दे रहा है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार साथियों कुछ मेहने पहले मैंने आपसे 36 गड़ से कॉंग्रेस का ब्रस्टाचारी पंजा हटाने के लिए आशिरवाद मांगा था आपने मेरी बात का मान रखा और इस ब्रस्टाचारी पंजे को साप कर दिया और आज देखिए आप सबके आशिरवाद से सरगुजा की संतान आदिवासी समाज की संतान आज 36 गड़ का मुख्य मंत्री के रूप में 36 गड़ के सपनों को साकार कर रहा है और मेरे अनन्य साथी बाई विष्टनु जी विकास के लिए बहुत तेजी से काम कर रहे हैं आप देखिए अभी कोछ जादा समय नहीं हुआ है बहुत कम समय हुआ है लेकिन इन्होंने इतने कम समय में रॉकेट की गती से सरकार चलाईए धान किजानों को दी गारंटी पूरी कर दी अब तेंदू पत्ता संग्राकों को भी जादा पैसा मिल रहा है तेदू पत्ता खरीद भी तेजी से हो रही है यहां की माताओं बेहनों को महतारी बंदन योजना से भी लाब हुआ है 36 गड में जिस तरह कॉंग्रेस के गोटाले बाजों पर एक्षन हो रहा है यह पूरा देश देख रहा है साथियों मैं आज आपसे विख्सित भारत विख्सित 36 गर के लिए आशिरवाद मांगने के लिए आया हूँ जब मैं विख्सित भारत कहता हूँ तो कॉंग्रेस वालों का और दुनिया में बैठी कुछ ताकतों का माथा गरम हो जाता है अगर भारत शक्तिशाली हो गया तो कुछ ताकतों का खेल ही बिगर जाएगा आज अगर भारत आत्म निर्भर बन गया तो कुछ ताकतों की दुकान बंद हो जाएगी इसलिए वो भारत में कॉंग्रेस और इंडी गड़बन बन की कमजोर सरकार चाहते हैं ऐसी कॉंग्रेस सरकार जो आपस में लड़ती रहे जो गोटा ले करती रहे साथियों कॉंग्रेस का इतिहास सत्ता के लालच में देश को तबाह करने का रहा है देश में आतंक बात फैला किसके कारण फैला किसके कारण फैला किसके कारण फैला किसके कारण फैला देश में नक्सलवाद बड़ा किसके कारण बड़ा किसके कारण बड़ा साथ्यों कॉंग्रेस का कुशासन और लापरवाई यही कारण है कि देश बरबाद होता गया आज भाजपा सरकार आतंकवाद और नक्सलवाद के विरुद कड़ी कारवाई कर रही है लेकिन कॉंग्रेस क्या कर रही है कॉंग्रेस हिंसा फेलाने वालों का समर्थन कर रही है इतना ही नहीं जो लोग मिर्दोशों को मारते हैं लोगों के जिना हराम कर देते हैं पुलीस पर हमला करते हैं सुरक्षय बोला पर हमला करते हैं अगर वो मारे जाएं तो एक कॉंग्रेस वाले उनको शहीद कहते हैं जब आप ऐसे लोगों को शहीद कहते हो ना है तो इस देश के शहीदों का बीरों का अपमान करते हो इसी कॉंग्रेस की सबसे बड़ी नेटा आतंक वाद्यों के मारे जाने पर आंसु बहाती हैं ऐसी ही करतूतों के कारान कॉंग्रेस देश का भरोसा खो चुकी है भाई और बहनों आज जब मैं सरगुजा आया हूँ तो कॉंग्रेस की मुस्लिम लीगी सोच को देश के सामने रखना चाहता हूँ और जब उनका मैनिफेस्टों आया उसी दिन मैंने कह दिया था आज नहीं कह रहा हूँ उसी दिन कहा था के कॉंग्रेस का मैनिफेस्टों पर मुस्लिम लिग की छाप है साथियों जब संबिदान बन रहा था काफी चर्चा विचालना के बाद देश के सभी बुद्धिमान लोगों के चिंतन मनन के बाद बाबा साब आमबेड करके नित्रुत्व में गित्ताए किया गया था कि भारत में धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं होगा आरक्षन होगा तो मेरे दलीद भाई बेहनों के लिए होगा मेरे आधिवाजी भाई बेहनों के लिए होगा लेकिन धर्म के नाम पर आरक्षन नहीं होगा लेकिन वोट बैंक की भूठी कॉंग्रेस ने कभी इन महापुरूसों की बातों की परवा नहीं की संविधान की पवित्रता की परवा नहीं की बाबा साब आमबेड करके शब्दों की परवा नहीं की कॉंग्रेस ने बड़सों पहले आंजर प्रदेश में धर्म के आधार पर आरक्षन देने का प्रयास किया था फिर कॉंग्रेस ने इसको पूरे देश में लागू करने की योजना बनाई इन लोगों ने धर्म के आधार पर 15 प्रतिशद आरक्षन की बात कही और ये भी कहा कि SC, ST, OBC का जो कोटा है उसी मैंसे कम करके उसी मैंसे चुरा करके ये धर्म के आधार पर कुछ लोगों को आरक्षन दिया जाए 2009 के अपने गोशना पत्र में कॉंग्रेस ने यही इरादा भी जताया 2014 के कॉंग्रेस के गोशना प्रत्र में भी इनोंने साप साप कहा था कि वो इस मामले को कभी भी छोड़ेंगे नहीं मतलब धर्म के आधार पर आरक्षन देंगे अगर दलीतों का आधिवाचियों का आरक्षन कट करना पड़े तो करेंगे कई साल पहले कॉंग्रेस ने करनाटका में धर्म के आधार पर आरक्षन लागु भी कर दिया था जब वहाँ बीजेपी सरकार आई तो हमने संविधान के विरुद्ध बाबा साब आमबेड करकी भावना के विरुद्ध कॉंग्रेस ने जो निनने किया था उसको उखाड करके फैंक दिया और दलीतों को आधिवासियों को पिछणों को उनका अधिकार वापस दिया लेकिन करना टकी की कॉंग्रेस सरकार उसने और एक पाप किया मुस्लिम सम्युदाय में जितनी भी जातिया है सब को उन्होंने ओबी सी कोटा में डाल दिया और ओबी से मना दिया जानी जो हमारे देश के ओबी सी समाज को लाब मिलता था उसका बड़ा हिस्सा कड़ गया और वो भी वहाँ चला गया जानी कॉंग्रेस में सामाजिक नायक का अपवान किया सामाजिक नायक की हत्या की कॉंग्रेस भारत के सेक्यूरिजम की हत्या की करना तका अपना यही मोडेल ये कॉंग्रेस पूरे देश में लागू करना चाहती है कॉंग्रेस सम्विधान बदल कर HC, ST, OBC का हत अपने वोट बैंक को देना चाहती है भाई और बहनों ये सिर्फ आपके आरक्षन को ही लूटना नहीं चाहते उनके तो बहुर बहुत कारणा में है और इसलिए मेरे आदिवासी भाई बहनों को कहना चाहता हूँ मेरे दलीज भाई बहनों को कहना चाहता हूँ मैं OBC के भाई बहनों को कहना चाहता हूँ ये कॉंग्रेस के इदादे लेक नहीं है संबिधान के अनुरूप नहीं है, सामाजी की नयाय के अनुरूप नहीं है, भारत की बिन सांप्रदाइक्ता के अनुरूप नहीं है, अगर आपके आरक्षन की कोई रख्चा कर सकता है, तो सिर्फ और सिर्फ भारतिये जनता पार्टी कर सकती है और इसलिए आप भारतिये जनता पार्टी को भारी समर्दन दीजिए ताकि कॉंग्रेस की एकने चले किसी राज्य में भी वो कोई हरकत न कर सके इतनी ताकत आप मुझे दीजिए ताकि मैं आपकी रक्षा कर सकूँ साथियों कॉंग्रेस की नजर सिर्फ आपके आरख्षन पर ही ऐसा नहीं है कॉंग्रेस की नजर आपकी कमाई पर आपके मकान दुकान खेट खलिहान पर भी है कॉंग्रेस के सहाजादे का कहना है कि एक देश के हर गर, हर अल्मारी, हर परिवार की संपत्ति का एक्स्रे करेंगे हमारी माताओं बेहनों के पास, जो थोड़ा बहुत स्त्रीधन होता है गहने जेवर होते हैं, कॉंग्रेस उनकी भी जाज कराएगी यहां सरगुजा में तो हमारी आदिवासी बेहने चंद्नबा पहनती है, हंसूली पहनती है, हमारी बेहने मंगल सुत्र पहनती है कॉंग्रेस यह सब आप से छीन कार, वो कहते हैं, हम इक्वली डिस्टिबूट कर देंगे अब आपको मालूम है न, वो किसको देंगे, मालूम है न, किसको देंगे, आप से लूट करके किसको देंगे, मालूम है न, मुझे कहने की जरुवत है क्या, क्या ये पाप करने देंगे क्या आप, और कहती है कॉंग्रे सत्ता में आने के बाद ही वो एक के बाद ऐसे क्रांतिकारी कदम उठाएगी अरे यह सपने मत देखो देश की जनता आपको ऐसा मोका नहीं देगी साथियों कॉंग्रेस पार्टी के खतरनाक इरादे एक के बाद एक खुलकर सामने आ रहे हैं शाही परिवार के सहजादे के सलाकार इस शाह परिवार के सहजादे के पिताजी के भी सलाकार उन्होंने कुछ समय पहले किया कहा था और यह परिवार उन्हीं की बात मानता है उन्होंने कहा था कि हमारा देश का जो मिडल क्लास है मज्दमबर की यह लोग हैं जो मेहनत करके कमाते हैं उन्होंने का उन पर जादा टैक्स लगना चाहिए कि इन्हों औरे पब्लिक लिखा है अब ये लोग उससे भी एक कदम आगे चले गए हैं अब कॉंग्रेस का कहना है कि वो इनहरिटेंस टैक्स लगाएगी माता पिता से मिलने वाली विरासत पर भी टैक्स लगाएगी आप जो अपनी मेहनत से संपत्ति जुटाते हैं वो आपके बच्चों को नहीं मिलेगी बलकि कॉंग्रेस सरकार का पंजा उसे भी आपसे च्छिन लेगा यानि कॉंग्रेस का मंत्र है कॉंग्रेस की लूट कॉंग्रेश का मंत्र है कॉंग्रेश की लूट जिन्दकी के साथ भी और जिन्दकी के बाद भी जब तक आप जीवित रहेंगे कॉंग्रेश आपको ज्यादा टैक्से मारेगी और जब आप जीवित नहीं रहेंगे तो आप पर इन्हेरिटेंट टैक्स का बोजलाद देगी जिन लोगों ने पूरी कॉंग्रेश पार्टी पैत्रूप संपति मान कर अपने बच्चों को दे दी वो लोग नहीं चाहते कि एक सामान्य भार्टिय अपने बच्चों को अपनी संपति दे भायो भनो हमारा देश संस्कारों से संस्कूर्टी से उपभोगतावादी देश नहीं है हम संचय करने में विश्वात करते हैं संवर्धन करने में विश्वात करते हैं आज अगर हमारी प्रकूती बची है परियावरन बचा है तो हमारे इंसंस्कारों के कारण बचा है हमारे हाँ घर में बूड़े माबाब होंगे दादा दादी होंगे उनके पास एक छोटा सा भी गहना होगा न अच्छी एका चीज होगी तो समाल करके रखेगी खुद भी पहनेगी नहीं क्यों वो सोती है मेरी पोती की जब शादी होगी तो मैं उसको दूगी मेरी नाती की जब शादी होगी तो मैं इसको दूगी याने तीन तीन पिड़ी का सोच करके वो खुद अपना हक अन्मी नहीं भोगती वो बचा के रखती हैं ताकि अपने नाते नाती को भी दे सकें ये मेरे देश का स्वभाव है मेरे देश के लोग करके करकर के जिन्दगी जीने के शौकिन लोग नहीं हैं महनत करके जरूरत के हिसाब से कर्च करते हैं और बचाने के स्वभाव के हैं ये भारत के मुलवुद जिन्तन पर भारत के मुलवुद समस्कार पर ये कॉंग्रेस पार्टी कड़ा प्रहार करने ज एक तो ये सोच उनकी बहुत पुरानी है आप पुरानी चीज़े खोजोगे ने और ये जो लोग फैक चेक वाले जो है ना मोदी की बाल की खालू दढ़ने में लगे रहते हैं ज़रा कॉंग्रेज की हर चीज देखिए आपको हर चीज में ये बूव आएगी मोदी के बाल की खाल गड़ने में टाइम खड़ाब मत करो लेकिन मैं कहना चाहता हूं ये कल तुफान इनके यहों क्यों मच गया जब मैंने कहा कि अर्बन नक्षल शहरी माओवादियों ने कॉंग्रेज पर कब्जा कर लिया है तो उनको लगा कि कुछ अमेरिका को खुश कर लिए भी कहना चाहिए यह मोदी ने इतना बड़ा आरोफ लगाया तो बैलेंस करने के लिए वो उधर की तरह अंबुढने का अगनाटक कर रहे हैं लेकिन वह आपकी संपत्ति को लूटना चाहते हैं आपके संतानों का हख आज ही लूट लेना चाहते हैं कि आपको मन्जुर है जड़ा पूरी ताकत से बताइए उनकर कान पर सुनाइजे यह मन्जुर है देश से चलने देगा आपको लूटने देगा आपके बच्चों की संपत्ति लूटने देगा साथ यह जितने सार देश में कॉंगरिस की सरकार रही आपका हग का पैसा लूटा जाता रहा लेकिन भाजपा सरकार आने के बाद अब आपके हग का पैसा आप लोगों पर खर्च हो रहा है इस पैसे से 36 गड़ के करीब 13 लाख परिवारों को पक्के घर मिले इसी पैसे से जहां लाखों परिवारों को मुप्त राशन मिल रहा है इसी पैसे से पांच लाख रुपे तक का मुप्त राश मिल रहा है मोदी ने ये भी गारंटी दी है कि चार जुन के बाद 36 गड़ के हर परिवार में जो बुजुर्ग माता पिता है जिनकी आयूद सत्तर साल हो गई है अब उनको मैं कहना चाहता हूँ आज अगर आप बिमार होते हैं तो आपके बेटे को खर्चना पड़ता है अगर सत्तर साल की उमर हो गई है और आप बेटे पर बोज नहीं बनना चाहते हैं तो ये मोदी आपका बेटा है आपका इलाज मोदी करेगा आपके इलाज का खर्च मोदी करेगा सरगुजा के ही करीब एक लाग किसानों के बैंक खाते बैं किसान लिदी के सबाद दो सो करोड रुपे जमा हो चुके और ये आगे भी होते रहेंगे सात्यों यहां सरगुजा में करीब चार सो बसाट ऐसी हैं जहां पहड़ी कोरवा परिवार रहते हैं पंडो माजी मजवार जैसी अनेक अत्री पिछिडी जनजात्या यहां रहती है 36 गड़ और दूसरे राज्यों में भी रहती है हमने पहली बार ऐसी सभी जनजात्यों के लिए 24,000 करोड रुपे की पीम जन्मन योजना भी बनाई है इस योजना के तहट पक्के घर, बिजली, पानी, सिक्षा, स्वार, कौसल विकार ऐसी सुविदाएं पिछडी जनजात्यों के गाउं तक पहुँचेगी साथियों, दस वर्सों में भाती भाती की चुनोतियों के बावजोत, यहां रेल, सड़क, अस्पताल, मोबाईल टावर, ऐसे अनेक काम हुए है यहां एरपोर्ट की बर्सों पुरानी मांग पूरी की गई है आपने देखा आएं, अंबी कापुर से दिल्ली के ट्रेन चली, तो कितनी सुविदा हुई है साथियों, दस साल में गडिप कल्यान, आदिवासी कल्यान के लिए हमने इतना कुछ किया लेकिन यह तो सिरफ ट्रेलर है ट्रेलर आने वाले पांच साल में बहुत कुछ करना है सरगुजा तो स्वर्गजा यानि स्वर्गी की बेटी है यहाँ प्राकुर्दिक संदर्य भी है, कला संस्कृती भी है, बड़े मंदिर भी है हमेए छेत्र को बहुत आगे लेकर जाना है और इसलिए आपको हर बूत पर कमल खिलाना है साथियों, 24 के इस तुनाव में आपका इस सेवर्ग नरेंद्र मोधी को आपका आशिरवाद चाहिए मैं आप से आशिरवाद मांगने आया हूँ आपको केवल एक साउसद ही नहीं चुनना बलकि देश का उद्वल भविश्य चुनना है अपने आनी वाली पीडियों का भविश्य चुनना है इसलिए राष्टन निर्मान का ये मोका बिलकुल न गवाएं गर्मी हो शादी ब्याका अवसर हो खेत में कोई काम निकला हो रिष्टेदार के हाँ जाने की जरुत पड़ गई हो इन सब के बावजूद भी मतदान के दिन कुछ समय ये आपके सेवक मोदी के लिए निकाल लिए भारत के लोगतंत्र के निकालिये भारत के उजवल भविश्ची के लिए निकालिये आपके बच्चों की गारंटी के लिए निकालिये और मतदान अवश्य करें अपने बूथ में सारे रिकॉर्ड तोड़ने वाला मतदान हो इसके लिए मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ लोगतंत्र का उत्सव होना चाहिए गाजे बाजे के साथ लोगतंत्र जिंदाबाद करते करते मतदान करना चाहिए और मैं आपको बादा करता हूँ भाईयो बहनो मेरे लिए आपका एक एक वोट यह सिरफ वोट नहीं है मेरे लिए इश्वर रुपी जनता जनारदन का आशिरवाद है यह आशिरवाद परमात्मा से कम नहीं है यह आशिरवाद इश्वर से कम नहीं है इसलिए भारतिये जनता पार्टी को दिया आपका एक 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 वोट कमल के फूल को दिया हुआ आपका एक-एक बोट विक्सित भारत बनाएगा और ये मोदी की गारंटी है कमल के निशान पर आप बड़न दबाएंगे कमल के फूल पर आप बोट देंगे तो वो सीधा बोट मोदी के खाते में जाएगा वो बोट सीधा मोदी को मिलेगा भाई और मैंनो साथ माई को साथ माई को चिंतामणी महराज जी को भारी मतों से जिताना है मेरा एक और आगर है आप गरगर जाईएगा और कहिएगा मोदी जी ने जो हार कहा है कहेंगे मेरे साथ बोलिये भारत माता की हार कहा हाँ पूले कहा देक पुछ मेरे कहा है मेरे की लाईएवा- Ciao झाल झाल